दोस्तों, इस मोबाइल पे नेटवर्क से रिलेटेड इशू आ रहा है, यानी कि इसमें नेटवर्क नहीं आ पा रहे हैं। अब हम इसको कैसे ठीक करेंगे ये आप इस वीडियो में डिटेल से जानेंगे और सीखेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें नो सर्विस लिखा हुआ है, कोई भी नेटवर्क नहीं है, बट इसमें सिम पड़ी हुई है और इस वक्त इस एरिया में बहुत अच्छे नेटवर्क आ रहे हैं। अब यहाँ पर इसमें ऐसी क्या प्रॉब्लम है जिसकी वजह से नेटवर्क से रिलेटेड इशू आ रहा है, तो उसको आज हम ठीक करेंगे। सबसे पहले तो भाई हम इसकी सिम को निकाल लेते हैं, मैं आपको दिखा दूंगा। यहाँ पर देखिए एयरटेल की सिम इस पर लगी हुई है। अब यहाँ पर आ, हमें इसके बैक पैनल को खोलना है या आप कहें तो बैक ग्लास को खोलना है, तब जाके हम इसको ठीक कर पाएंगे। और एक चीज़ मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा कि यहाँ पर ये ग्लास थोड़ा सा टूटा भी है, तो बड़े ही ध्यानपूर्वक हमने खोलना पड़ेगा। तो यहाँ पर सावधानी बरतते हुए उसे खोलिए बेटर तरीके से। तो यहाँ पर हम इस तरीके से थोड़ा सा ग्लू रिमूवर इसमें लगा लेंगे और बहुत ही ध्यान से इसको खोलेंगे। आपके पास ओपनर है तो बेटर तरीके से आप ओपनर की हेल्प से खोल पाएँ और खोलें, और यहाँ पर कोशिश ये करें कि ये टूटे ना। तो यहाँ पर काफ़ी मशक्क़त करने के बाद काफ़ी ध्यान से हमने इसको ओपन कर दिया है। अब यहाँ पर देखिए इस जगह पे फिंगरप्रिंट सेंसर होता है, तो फिंगरप्रिंट सेंसर का पत्ता अनलॉक करके ही इसको आप खींचिएगा, वरना फिंगरप्रिंट सेंसर का अगर पत्ता टूट गया तो समझ लीजिए आपके ऊपर प्रॉब्लम आ सकती है, यानी कि आपको अपनी जेब से देना पड़ेगा। तो ध्यान से खोलते हुए आप इसको काम कीजिएगा। अब यहाँ पर नेटवर्क से रिलेटेड इशू क्यों आ रहा है, असल में मेरे यहाँ पर नज़र पड़ गई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एंटीना का कनेक्टर इस जगह से निकला हुआ है। देखिए इस जगह से एक एंटीना का कनेक्टर निकला हुआ है, जिसकी वजह से नेटवर्क से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है। अगर आपको ध्यान से दिखाऊं तो ये देखिए कनेक्टर है, इस जगह से निकला हुआ है। देखिए अब यहाँ पर मैं इसको लगा लेता हूँ और उसके बाद आपको दिखाऊंगा। पहले मैं इसको लगा लेता हूँ। यहाँ पर इसके ऊपर एक सपोर्ट के लिए पत्ता रहता है। मुझे लगता है कि पहले ये mobilerepair हुआ है, उस वक्त जिस बंदे ने इसको खोला होगा उसने यहाँ पर नहीं लगाया होगा। तो होता क्या है, कभी मोबाइल हाथ से गिर जाए या फिर हो जाए तो पत्ते वगैरह खुलने के चांसेस रहते हैं, इसलिए कंपनी ऊपर से है ना सील्ड करके देती है। और उस बंदे ने शायद सील्ड नहीं लगाया होगा जिसने पहले कभी इसको किसी और फॉल्ट के लिए रिपेयर करा होगा। तो यहाँ पर एक सेकंड मैं आपको दिखाता हूँ, काफ़ी जूम हो गया मेरी यहाँ पर वीडियो को। अभी आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर एयरटेल लिखा हुआ है। जैसे मैंने सिम डाला तो एयरटेल यहाँ पर लिखा हुआ आ गया, यानी कि प्रॉपर मोबाइल इसमें नेटवर्क आ चुके हैं बिल्कुल आसान तरीके से एक कनेक्टर को लगाते ही, यानी कि वो कनेक्टर इसमें से निकला हुआ था। अब मैं यहाँ पर आपको फिर दिखाता हूँ लाइव, इस कनेक्टर को निकालता हूँ बाहर और आप देखेंगे कि यहाँ पर नेटवर्क गोल हो जाएंगे। एक बार बस इसको अभी नेटवर्क दिखा रहा है, एक बार बस मैं इसको फ्लाइट मोड पे डालूंगा और हटाऊंगा तो आप देखेंगे फिर नेटवर्क नहीं आएंगे इस पर, क्योंकि इसका जो एंटीना है वो निकला हुआ है, यानी कि हमने निकाल लिया है आपको लाइव दिखाने के लिए। आप देख सकते हैं इसमें नो सर्विस फिर से लिखा हुआ आ चुका है। अब यहाँ पर फिर से हमें उस कनेक्टर को लगाना पड़ेगा और लगाते ही यहाँ पर नेटवर्क तुरंत आ जाएंगे। तो इस कनेक्टर को लगाना है इस तरीके से, तो यहाँ पर कभी-कभी इस कनेक्टर के खुलने की वजह से नेटवर्क से रिलेटेड इशू आता है, कभी-कभी आईसी का भी प्रॉब्लम होता है, बट यहाँ पर बहुत ही आसान तरीके से पत्ते से ही हमारा हो गया सॉल्व। बट अगर आईसी ख़राब होती तो फिर बड़ा मुश्किल हो जाता। तो यहाँ पर कनेक्टर लगाने के बाद आप देखें मैंने फ्लाइट मोड पर डाला, फिर से इसको आ, हटाया तो फिर से यहाँ पर एयरटेल के सिग्नल आना शुरू हो गए। बस इतना सा काम था। अब यहाँ पर एक छोटी सी चीज़ मैं और आपको दिखाना चाहूँगा इसको लगाने से पहले। देखिए कभी-कभी ये प्रॉब्लम हमारी ऊपर कनेक्टर से तो आती है, कभी-कभी एक नीचे से भी आ जाती है। नीचे खोल के आपको दिखाता हूँ, कनेक्टर का एक दूसरा हिस्सा है तो नीचे से भी कभी-कभी कनेक्टर खुल जाता है या किसी वजह से ये हट जाता है, तो नीचे से भी आप एक बार चेक कर लें कि नीचे से भी प्रॉपर लगा कि नहीं। तो इतना करने के बाद अब यहाँ पर हम इसमें ग्लू वगैरह लगा के इसका बैक पैनल लगा लेंगे। उससे पहले मैं आपको कहूँगा कि यहाँ पर जो सील्ड थी वो अगर मिल जाए तो बेटर तरीके से उसको लगा लें, तब जाके प्रॉपर कभी ये दिक्कत नहीं आएगी।